T20 World Cup 2022 में मिली हार के बाद भार्त टेम निजलेंड दोरी पर पहुंच चुकी है दोस्तो भार्त निजलेंड के बीच में 18 नवमर को पहला T20 मुकाबला खेला जाएगा जो कि सुपर ओवर का खेला जाएगा बीच भी इस ओवर का मैच नहीं होगा कि अब एक एक ओवर का मैच होगा दोस्तो अभी चाहते हो एक एक ओवर का मैच हो इस वीडियो को लाइक करिए चेनल को सस्काइब करिए बाला का अंदवाजिये और लूटिफिकेशन पे क्लिक करना बुलकुर ना भूल है दोस्तो T20 World Cup 2022 के सेमी फैनल में इंगलेंड से मिली करारी दस बिकेट से हार के बाद टीम इंडिया ने सबक लिया और भार्गत टेम सभी हार को भुला करके और उससे कुछ नया सीख करके निजलेंड दोरे पर पहुँच चुकी है भार्गत निजलेंड के बीच में तीन T20 मुकाबले के एक सिरीज खेली जाएगी उसके बाद तीन मैचों के एक वंडे सिरीज खेली जाएगी दोस्तों तीन मैचों मैं से पहरा T20 मुकाबला 18 नवमार को खेला जाएगा भारत समय अनुसार दोपैर के 12 वजे से जो की वैलिंग्टन के मैदान पे खेला जाएगा उसके बाद दूसरा T20 मुकाबला 20 नवमार को खेला जाएगा और 22 नवमार को तीसरा T20 मुकाबला नेपिया के मैदान पे खेला जाएगा दोस्तों मौसम विवाग की माने तो मौसम विवाग के अनुसार वैलिंग्टन में जोड़दार बारिस हो सकती है 85% बारिस के चांस हैं यानि की बारिस होनी ही होनी है दोस्तों अगर बारिस होती है तो फिर यह मुकाबला बारे बारे ओबर का होगा एक घंटे बाद अगर बारिस रुक जाती है यानि कि एक वजे तक तो फिर यह मुकाबला पांच चुबर का होगा अगर दो वजे बारिस रुकती है तो फिर यह मुकाबला एक एक सुपरो बार का होगा